तेरे दर पर सनम चले आए, तू न आया तो हम चले आए। तो कुछ ऐसी ही दास्तान है आज की हमारी, है ना। आपने बुलाया और हम चले आए। मुझे बहुत ज़्यादा एक्साइटमेंट होती है सुबह सुबह आपसे मिलने की। ऐसा लगता है कि बस रीडिंग करूँ, आपको गाइडेंस दूँ। ऐसा लगता है कि बस एकदम से रीडिंग करके आपको गाइडेंस दूँ और आपके कमेंट्स आए और हम आपस में बात करें। मतलब कहते नहीं है, मेरी जो जितनी भी डेली रूटीन का पार्ट है वो सब कुछ एक तरफ, लेकिन जितना भी आपसे रीडिंग करना, आपके लिए रीडिंग करना और फिर आपके कमेंट्स आना, उसको बैठ के पढ़ना, ये एक मेरी अलग ही लाइफ का पार्ट है। सो ये सिर्फ मेरा टाइम होता है जहाँ मैं और आप, हम दोनों मिलकर बैठ के बात करते हैं। तो चलिए फिर से ले गए आ गई हूँ आप सभी की डिमांड पर एक ब्रांड न्यू रीडिंग, जिसमें आज हम आपके पर्सन की दिल की हालत देखेंगे, ठीक है ना। वो क्या फील कर रहे हैं अंदर से, कैसा कर रहा है उनका मन, क्या सोच रहे हैं वो मनी मन में, आपके लिए क्या सोच रहे हैं, ये सभी चीज़ें हम देखेंगे, जानेंगे और मैं बताऊंगी कि आखिरकार आपके पर्सन की करंट फीलिंग्स क्या है। तो चलिए शुरू करते हैं आज की रीडिंग लेके एंजल्स का नाम। कार्ड्स को शफल करूंगी, जैसा कि आप सभी ने मुझे कार्ड रीडिंग रिक्वेस्ट की थी। ओके, कार्ड्स आने शुरू हो गए हैं, देखिएगा, डिटेल रीडिंग होगी, अंत तक देखिएगा। Eight of coins in reverse आ रहे हैं, थ्री ऑफ कॉइन्स की एनर्जी, टू ऑफ कॉइन्स। पिछली रीडिंग आप में से बहुत लोगों से रेजोनेट हुई, थैंक यू सो मच इतना अच्छा रिस्पॉन्स देने के लिए। फाइव ऑफ कप्स की एनर्जी यहाँ पे आ गई है, नाइट ऑफ कप्स की एनर्जी, फोर ऑफ कप्स की एनर्जी, फोर ऑफ सोर्ड्स की एनर्जी यहाँ पे आ गई है, पेज ऑफ कॉइन्स यहाँ पे, ठीक है। दो कार्ड्स मैं और लूँगी और आपको बताने की कोशिश करूँगी। तब तक रीडिंग को लाइक ज़रूर करना। दो कार्ड्स यहाँ पे आ गए हैं, किंग ऑफ वॉन्ड्स की एनर्जी और यहाँ पे नाइन ऑफ सोर्ड्स की एनर्जी, ठीक है। शुरू करती हूँ। मुझे मैसेजेस को चैनलाइज करने दीजिए, आप तब तक अपने और अपने पर्सन का नाम लीजिए, ठीक है। एनर्जी आपकी यहाँ होनी चाहिए, रीडिंग पे पूरी तरीके का फोकस आपका होना चाहिए। ये क्या गाइस, आप मुझे एक बात बताइए, मैं बोलती हूँ ना, आपका रास्ता है, आपकी लाइफ है, आपका सब कुछ है, पर मुझे ऐसा लग रहा है कभी-कभी आप ना खुद के रास्ते के बीच में खड़े हुए हो, ठीक है ना। लिटरली इस एनर्जी की जो पूरी वाइब है, पूरी फ्रीक्वेंसी मुझे ऐसे नज़र आ रही है कि आप अपने खुशियों के बीच में खड़े हुए हो। मैं बताती हूँ, पहली बात तो ये, ऐसा लगता है कि पिछले कुछ घंटों में, पिछली रात को आपने कुछ ऐसा फैसला लिया है जो कि आपके लिए बहुत बेनिफिट करेगा। हो सकता है कि आप कोई नई गाड़ी खरीदने की सोच रहे हो या कोई आपका सेल फ़ोन है या कुछ इलेक्ट्रॉनिक है जो आपके घर पे आपकी बहुत हेल्प करने वाला है, या फिर आप अपने परिवार के लिए, घर परिवार के लिए कुछ सोच रहे हो या बहुत कुछ मैनिफेस्ट करने की को, कोशिश कर रहे हो। बहुत लोगों के लिए मैं ये भी बोलना चाहूँगी कि आप ना फाइनेंशियली एक सेकंड इनकम का सोर्स भी ढूंढ रहे हो। मतलब 2024 में आप फाइनेंशियल अबंडेंस बहुत ज़्यादा हासिल करना चाहते हो, ठीक है ना। यहाँ पे मैजिशियन वाली एनर्जी आ रही है, मुझे ये बोल रही है इस वक्त आप खुद को लेके इतने ज़्यादा फोकस्ड हो ना कि मैं आपको क्या बताऊँ। मुझे ऐसा लगता है ये एनर्जी को देख के कि आप इतना ज़्यादा खुद के लिए सोच रहे हो, अपने आसपास के लिए सोच रहे हो, क्योंकि आपको समझ आ गया है कि ना अगर आप कोई चीज़ नहीं करोगे ना, अगर आप किसी चीज़ पे एक्शन नहीं लोगे और इस बारे में सिर्फ सोचते सोचते रह जाओगे तो हर चीज़ का एक टाइम होता है और वो टाइम आपके हाथ से निकला जा रहा है। It's like a sand clock, जो रेत होती है ना, जो समय का पहिया है, वो हाथ से खिसकता जा रहा है, खिसकता जा रहा है। और मुझे ऐसा लग रहा है कि जो आप सिर्फ बैठ के सोचते हो ना, वो आपको बहुत ज़्यादा तकलीफ देता है। You are a kind of person जो टाइम को लेके ना आप बहुत ज़्यादा पर्टिकुलर हो। आप इतनी जल्दी इस चीज़ से ओके नहीं हो, आपको पसंद नहीं है कि चलो कोई बात नहीं, ऐश कर ली, समय बर्बाद हो रहा है। नहीं, आपके दिल के अनुसार मैं अगर बताऊं तो आपका ये है कि अगर हम मैं कहीं पे टाइम यूज़ कर रहा हूँ या कर रही हूँ तो वो टाइम ना फलदायी होना चाहिए, वो फ्रूटफुल होना चाहिए। आपको नहीं पसंद कि आप बैठ के बस किसी से यूं ही बातें मारते रहो या फिर यूं ही बस किसी के बारे में चुगलियाँ करते रहो। आपकी एनर्जी इससे बहुत ज़्यादा ड्रेन होती है। तो 2024 की एनर्जी मैं आपको बता दूँ ऐसी है कि आपके अंदर पोटेंशियल है, ठीक है, पर आप सोचोगे नहीं उस चीज़ को लेके। मतलब आप जिस भी चीज़ में एक बार लगोगे ना, आप लग जाओगे। यहाँ पे 2024 में आपकी लाइफ में डिस्ट्रैक्शन बहुत कम नज़र आ रही है। एट ऑफ कॉइन्स की एनर्जी, थ्री ऑफ कॉइन्स की एनर्जी, टू ऑफ कॉइन्स की एनर्जी, मैंने कहा ना आपकी मतलब लाइफ में ना डिस्ट्रैक्शन बहुत कम नज़र आ रही है। इसका मतलब ये है कि आपके अंदर जो भी चीज़ें हैं, चाहे वो ओवर थिंकिंग हो, इससे पहले अगर आप खुद को बहुत ज़्यादा कंपेयर किया करते थे दूसरों से, इंटरनेट की दुनिया ही ऐसी बन गई है जहाँ पे आप बहुत ज़्यादा अगर रील्स वगैरह या ऑनलाइन बहुत ज़्यादा रहते हो तो आपकी एनर्जी ऐसे हो जाती है, आप खुद को बहुत छोटा महसूस करने लग जाते हो। इंटरनेट जो हमारे लिए यूज़फुल होना चाहिए उसमें क्या है, आप ऐसा फील करने लगते हो कि मेरे पास ये कमी है, मेरे पास वो कमी है, ये सारी चीज़ें आपके मन में सबकॉन्शियसली चल रही है। अब यहाँ पे एक चीज़ मैं बताऊंगी आपकी लव लाइफ से रिलेटेड ना, यहाँ ना ऐसा लगता है कि आप हर चीज़ में आगे बढ़ रहे हो, पर जैसे ही किसी को भी आप खुश होता हुआ देखते हो, जैसे ही आपके अंदर you know दूसरों को आप देखते हो, चाहे किसी की शादी हो रही है, चाहे एंगेजमेंट हो रही है, आपके अंदर एक चीज़ आ जाती है, आपकी पास्ट लाइफ की जो जितनी भी चीज़ें हुई है, जितने भी आपको धोखे मिले हैं, जितने भी आपने ठोकरें खाई है, वो चीज़ें आपको बहुत ज़्यादा याद आ जाती है। ऐसा लगता है कि फिर आप ना अपनी चीज़ों को भूल जाते हो कि इस वक्त प्रेजेंट डे में, प्रेजेंट में आप लाइफ में बहुत बेटर सिचुएशन में हो। और ये आपकी ना टॉक्सिक टेंडेंसी को दिखा रहा है। इसका मतलब ये है कि जैसे ही आप किसी और को देखते हो, भले ही आपके पास खाना हो, आज पहनने के लिए सब कुछ हो, बैंक अकाउंट में आपके मतलब सेविंग्स भी पड़ी हो, आप लव लाइफ को देख के आप बहुत ज़्यादा ट्रिगर हो जाते हो। आपको एकदम से याद आता है कि हाँ मुझे भी किसी ने धोखा दिया है, हाँ मुझे भी किसी ने वो वैल्यू नहीं दी जो मुझे मिलनी चाहिए। तो आपको बुरा महसूस होता है और उस चक्कर में आप बहुत कुछ गलत सलत कर देते हो, या आप ओवर ईटिंग स्टार्ट कर देते हो, या उसी समय ना किसी और को देख के आप बहुत दुखी हो जाते हो और आपका मन करता है कि आप अपने पर्सन को तुरंत कॉल लगाओ, या तो उनको सबक सिखाओ, या तो फिर आप गुस्सा करने लगते हो, ठीक है ना। It's like like जो चीज़ हो चुकी है उसको लेकर आप मतलब आप पीस पे नहीं हो, you are not at peace. पर आगे की ओर ये जो एनर्जी मुझे बता रही है, ये टाइम आपकी लाइफ में बहुत ज़्यादा टेम्प्रेरी है। लेकिन एक चीज़ याद रखना, इस टाइम को आप जितना भी तवज्जो दोगे ना, मीन्स जितना भी आप ऐसा फील करोगे कि मेरे साथ बहुत बुरा हुआ, मेरे पार्टनर मुझे चीट करके गए, क्योंकि लव लाइफ आपकी लाइफ में एक ऐसा पार्ट है जहां आप किसी को बहुत जल्दी अपनी लाइफ में आने नहीं देते, और अगर आने देते हो ना, you really mean it, ठीक है। आप अपनी मतलब अपनी पार्टनर या अपने पार्टनर को ना अपनी तरह ही मानते हो, अपने दिल का, अपनी लाइफ का एक हिस्सा मानते हो, जो आप जिससे उम्मीद करते हो कि वो आप ही की तरह जो आप दे रहे हो वो वही सामने वाला भी आपको उतनी इम्पोर्टेंस दे। अब वो चीज़ अगर नहीं हो पाती ना, मुझे ऐसा लगता है कि अगर आपके पार्टनर आपको छोड़ के भी जा चुके हैं तो भी आप ऐसा लगता है कि अभी अभी ब्रेकअप हुआ है, तो भी ऐसा लगता है कि उनका पूरा कंट्रोल है आपके ऊपर, ठीक है ना। दूसरी ही ओर मैं आपके पर्सन की करंट फीलिंग्स बता देती हूँ। मुझे ऐसा लगता है ना, इस पर्सन की एक चाल मैं समझ पा रही हूँ, एक चाल ये समझ पा रही हूँ, ये पर्सन आपको ब्रेड क्रमिंग बहुत करते हैं, बहुत ज़्यादा ब्रेड क्रमिंग करते हैं। मीन्स ऐसा नहीं है कि यहाँ पे इनका प्यार धोखे वाला है, छलावा है, ऐसा नहीं है। पर मुझे ऐसा लगता है कि जिन्होंने आपको प्यार दिया है ना, उन्होंने आपको दर्द भी बहुत ज़्यादा दिया है, जिनको आप सबसे ज़्यादा चाहते हो ना, क्योंकि यहाँ पे कप्स की एनर्जी और सोर्ड्स की एनर्जी इतनी ज़्यादा आ रही है। इस वक्त नहीं लग रहा है कि ये पर्सन जितना आपके बारे में सोचते हैं किसी और के बारे में ये सोचते हैं या उनका ध्यान इतना ज़्यादा जाता है, नहीं, ये चमकती हुई बहुत सारी चीज़ों को देखते हैं, ठीक है, बहुत ज़्यादा चमकती हुई चीज़ों को देखते हैं, लेकिन मुझे नहीं लगता कि ये उनके पीछे पीछे चल देते हैं, ऐसा नहीं होता।
ठीक है ना। ये पर्सन इनकी नज़रों में आप हो, इनकी नज़रों में आप इस वक्त भी हो। यहाँ पे बस एक चीज़ दिखाई दे रही है, ये पर्सन आपको ना पूरी तरीके से नहीं समझ पाते हैं, ठीक है ना। और ये पर्सन आपको इसी वजह से रुला भी देते हैं। यहाँ पे फोर ऑफ कप्स की एनर्जी मुझे दिखाई दे रही है कि ये पर्सन आपको रखना चाहते हैं खुद के साथ, आपके पास आना चाहते हैं, लेकिन ये वही पर्सन है जिन्होंने आपको बहुत ज़्यादा रुलाया है। तो इनकी नज़र में ना ये चीज़ अच्छी नहीं है। इनकी नज़र में ये कोई, ये बहुत खुश नहीं हो रहे हैं इस चीज़ को देख के कि इन्होंने आपको बहुत ज़्यादा रुला दिया है। इनके मन में भी इतनी ही परेशानी हो रही है। ये कोई बहुत ज़्यादा अपने आप को प्राउड फील नहीं कर रहे हैं कि इन्होंने आपको रुला दिया है। ये कोई बहुत ज़्यादा ऐसा महसूस नहीं कर रहे हैं कि हाँ इन्होंने आपको बहुत मतलब रुला दिया है, बहुत अच्छा काम किया है, कोई और नहीं रुला पाया। नहीं, ये ऐसा मानते हैं कि इन्होंने आपकी नज़र में अपनी ना एक छवि है ना वो बहुत गिरा दी है। मतलब एक ऐसा लग रहा है कि ऐसा पर्सन जो बस एक इंसान को रुला ही सकता है, मतलब उसमें खुद में इतना दम नहीं है, उसमें खुद में इतनी वो नहीं है कि एक, एक रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं है कि अपने पार्टनर की जिम्मेदारी ले सके, अपने पार्टनर को एक मैच्योर इंसान की तरह खुश रख सके, ठीक है ना। अब यहाँ पे नाइन ऑफ सोर्ड्स की एनर्जी मुझे बहुत ही कमाल की लग रही है। यहाँ पे क्या लग रहा है अगर आप ध्यान से देखोगे, जितनी बार ये आपको दुखी करते हैं ना, उतनी बार ऐसा लगता है कि आपको ना कोई और मिल जाएगा, या उतनी बार ऐसा लगता है इनको कि है कोई आपकी लाइफ में, चाहे वो आपके दोस्त है चाहे रिश्तेदारी में है, उनको ऐसा लगता है कि आप एकदम से फैसला ले लोगे और आप उनकी ओर चले जाओगे। क्योंकि मैं बताती हूँ, मैंने बोला ना जिस तरीके से आप 2024 में मैं देख रही हूँ आपके पर्सन आपको कितना भी डैमेज करने की कोशिश करे, आपके पर्सन आपको कितना भी इग्नोर करे, आपके पर्सन के इग्नोर करने की वजह से ही ना, आपके पर्सन के इग्नोर करने की वजह से ही आप और ज़्यादा ग्रो करोगे। मैं आपको बता दूँ, थ्री ऑफ कॉइन्स की एनर्जी मुझे ये बता रही है, अगर फ्यूचर में ये पर्सन आपको अभी भी इग्नोर कर रहे हैं, वो मैं मान रही हूँ, यहाँ पे दिखाई दे रहा है कि बात हो रही है लेकिन पहले जैसे कोई बात नहीं रही है, वो चीज़ आपको परेशान कर रही है। तो यहाँ पे पता है क्या हो रहा है, इनडायरेक्टली ये जो पर्सन है ना आपको और ज़्यादा मजबूत बना रहे हैं। ये पर्सन आपको एक ना एक तरीके से मौका दे रहे हैं। एंजल्स भी आपको, आप सोच रहे होगे कि मेरे को सिंबल दे, मुझे साइन दे, है ना, एंजल्स कुछ बताएं मुझे कि मुझे क्या करना चाहिए। तो ये आपको एंजल्स ना एक तरीके से पुश कर रहे हैं। आप ना कुछ दिनों बाद अपने आप को ऐसा पाओगे, इनफैक्ट 2024 की मैं अगर बात करूं, मैं बार बार ये टाइम इसलिए बोल रही हूँ क्योंकि something is ending here and something is coming to you. It's like आदान प्रदान, कोई चीज़ आपके अंदर ना ये चीज़ मैं देख रही हूँ, आप let go इतनी आसानी से नहीं कर पाते हो, पर जैसे ही आप छोड़ते जा रहे हो ना, छोड़ते जा रहे हो, वैसे ही चीज़ें आपके पास आती जा रही है, आपकी स्ट्रेंथ बनती जा रही है। और यहाँ पे देखिए स्ट्रेंथ का कार्ड आया है, ठीक है, यहाँ पे स्ट्रेंथ का कार्ड आया है, यानी कि अगर आपको गुस्सा आता है इस पार्टनर पे बहुत ज़्यादा, अगर आपको ऐसा लगता है कि इस पार्टनर ने आपके साथ बहुत गलत किया है, आपके पर्सन ने आपके साथ बहुत गलत किया है, फिर भी ना आप मतलब कहते नहीं है, जब आप गुस्सा करते हो आपको लगता है इनको बर्बाद कर दूँ, ये कर दूँ, वो कर दूँ, इनके साथ भी वैसा होना चाहिए, तो और ज़्यादा वो फीलिंग बढ़ती है। ऐसा लगता है कि आप विष का प्याला उनके ऊपर नहीं फेंक रहे हो, आप विष का प्याला अपने अंदर डाल रहे हो, आप खुद विष का घूंट पी रहे हो और उससे फिर और आपकी डिस्ट्रक्शन होती है। पर आप ये नोटिस करोगे कि जैसे ही आप उनको ऐसे कर रहे हो ना, ठीक है यार, ठीक है यार, you are just sitting on your throne, आप अपनी गद्दी पे बैठ गए और आप बस देख रहे हो, ठीक है अब कुछ भी हो, मेरा काम है बस तमाशा देखना, मैं कुछ नहीं बोलूँगी या मैं कुछ नहीं बोलूँगा, है ना। तो ऐसा लग रहा है जो चाइल्ड लाइक एनर्जी है जो आपकी आपके पर्सन बहुत ज़्यादा हर्ट करके गए हैं, वही चाइल्ड लाइक एनर्जी आपको you know आप उसमें ही जॉय ढूंढोगे छोटी छोटी चीज़ों में, छोटी छोटी चीज़ों में जॉय ढूंढोगे, मतलब आपको ऐसा लगेगा ये चीज़ नहीं हो रही है ना, चलो आप बहुत हंसी में लेने लग जाओगे ज़िंदगी को। तब आप देखोगे चीज़ें एक्चुअल में बहुत ज़्यादा आसान हैं, बहुत ज़्यादा आसान है। पेज ऑफ कप्स और नाइट ऑफ कप्स की एनर्जी में देखती हूँ, आपकी ये जो अदा है ना, ठीक है, जो आप दूसरों को पीछे मुड़ के नहीं देखोगे और अपने काम में आप मग्न रहोगे, क्योंकि आपको ऐसा लगता है, जैसे मैंने बोला ना, आपके लिए टाइम बहुत प्रीशियस है और आप ये सोचते हो कि अगर मैंने रॉन्ग इंसान को टाइम दिया तो ऐसा हुआ, और अगर मैंने राइट इंसान को टाइम दिया तो सी व्हाट विल हैपन, तो सी व्हाट विल हैपन. तो ऐसा लग रहा है यहाँ पे फोर ऑफ कप्स की एनर्जी और नाइट ऑफ कप्स की एनर्जी हमें ये बता रही है कि आपके पर्सन आपको देख रहे हैं, ठीक है ना, और इनको ऐसा लग रहा है कि एक खतरा आ रहा है इनकी ओर, इनको ऐसा लग रहा है ये वैसे भी पानी में है, मतलब चारों तरफ से इनकी बर्बादियाँ ही हो रही है। बिकॉज, बिकॉज मैं बताती हूँ, आपके और पर्सन की हो सकता है आपके पर्सन की किसी चीज़ में पार्टनरशिप हो, ये इन्होंने आपको कुछ ऐसे सीक्रेट्स बताए हैं या फिर इन्होंने आपके सामने, आप पहले इंसान हो जिसके सामने बहुत ज़्यादा ओपन अप हुए हैं, तो उनके लिए ये चीज़ ईजी नहीं थी। और इन, इन्होंने ये महसूस किया जैसे जैसे ये आपके साथ ओपन हो रहे थे ना, तो इनमें भी काफ़ी ज़्यादा बदलाव आ रहे थे। पर अब ऐसा लग रहा है जब आप इनकी ओर नहीं देख रहे हो या इनको छोड़कर अपने काम में आप ध्यान दे रहे हो, ठीक है, आप अपनी फैमिली को खुश करने में लगे हो, या फिर आप इनसे एक चीज़ और नज़र आ रही है, मैं आपको बता दूं इससे पहले कि मैं भूल जाऊं, एनर्जीज बहुत ज़्यादा आ रही है, आप नेचर के साथ बहुत कनेक्ट कर रहे हो, ठीक है। पहले ऐसा होता था कि आप दुख में पूरी तरीके से क्रम्बल होके एक जगह पड़े रहते थे, ठीक है, एक जगह पड़े रहने के कारण आपको ऐसा लगता था कि आपकी एनर्जी बहुत ज़्यादा डाउन हो गई है, आपकी एनर्जी बहुत ज़्यादा लो हो गई है, आप बहुत ज़्यादा लो फील कर रहे हो, आपको ऐसा लगता था, ठीक है। अब दूसरी तरफ मुझे क्या लग रहा है कि पहले आपको ऐसा बहुत लगा होगा, पर यहाँ पे यहाँ पे जो कुछ भी चीज़ है, चाहे वो आपका डर हो, आपको ना डर लगता है, आपको डर लग रहा है। मैं बताती हूँ यहाँ पे दो चीज़ें हैं। डर लग रहा है आपको कि आपका ये डर है कि इस पर्सन के वापस आने से या फिर आपके उनको बात, उनसे बात करने से कुछ गलत हो जाएगा। तो इसी डर में, एंग्जाइटी में आप अपने पर्सन को मैसेज कर देते हो, या एक लूप चल रहा है जिसमें आप अपने आप को रोक नहीं पाते और एक्चुअल में आपके पर्सन इस चीज़ को लेके बहुत ज़्यादा खुश होते हैं। सनसाइन यहाँ पे मुझे दिखाई दे रहा है Sagittarius, Leo, Virgo, Taurus, Capricorn, Libra, फिर यहाँ पे दिखाई दे रहा है कैंसर, एरीज, वर्गो, वर्गो बोल चुकी हूँ। कुछ नंबर्स है जो मैं आपको बता देती हूँ। नंबर फोर, नंबर एट, फोर बहुत ज़्यादा आ रहा है, फाइव है यहाँ पे, टू है यहाँ पे, ठीक है, थ्री भी है यहाँ पे। स्टेबलाइजिंग एनर्जी दिखाई दे रही है। ऐसा लग रहा है कि 2024 में या आगे की ओर आप जैसे ही थोड़ा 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 अपने ट्रिगर की तरफ जाओगे, जैसे ही आप मतलब पूरा आपको लगेगा आप डाउन हो रहे हो, फिर आप अपने आप को उठा लोगे। एक चीज़ यहाँ पे एडवाइस देना चाहूँगी, आप जिस किसी भी काम को करने की कोशिश कर रहे हो, चाहे आप हेल्दी लाइफस्टाइल चाहते हो, चाहे वो एक्सरसाइज से आप कोशिश करना चाहते हो, या बहुत लोगों ने ऐसा लगता है कोई फिटनेस प्रोग्राम या कोई डाइटिंग प्रोग्राम या जिम ज्वाइन करने की सोची है, ठीक है, तो आप उसको न्यू ईयर से, अगर आप लोगों ने बहुत जनों ने एक तारीख से आ, सोचा है ना, जैसे आप परफेक्शन चाहते हो कि एक तारीख से रेस्ट ऑफ द ईयर करोगे, मैं कहती हूँ कि कल से ज्वाइन करो, उस मेंबरशिप को कल से ज्वाइन करो। अगर आप वो चीज़ आज से ही करते हो ना, अगर आप उसको हैबिट बनाते हो, वो चीज़ आगे भी आपकी कंटिन्यू होगी, ठीक है। ये जो न्यू ईयर से पहले वाला टाइम है ना, वो आप अपने प्रैक्टिस के लिए दो कि कोई चीज़ आप सोच रहे हो कि न्यू ईयर से स्टार्ट करूँगा या करूँगी, वो चीज़ बहुत ज़्यादा चांसेस ऑफ फेलियर रहेंगे, क्योंकि वो आपकी एक प्रैक्टिस चल रही है। प्रैक्टिस में इंसान बहुत बार गिरता है, बहुत बार उठता है। तो आप अभी से वो चीज़ करो, न्यू ईयर के बाद से वो चीज़ आपकी कंटिन्यू होगी। मुझे ऐसा लग रहा है बहुतों के लिए ये भी है कि जल्दी उठना, बहुतों के लिए ये भी है अपने पर्सन को कॉल या मैसेज नहीं करना, तो ये बहुत बड़ा मूव रहेगा। आपकी सक्सेस को देख के यहाँ पे बहुत सारे लोग आ रहे हैं। लोग, मुझे ऐसा लगता है कुछ टाइप की पॉपुलैरिटी आपको मिलने वाली है। आपके मदर के साथ आपका बॉन्ड जो है वो बहुत ज़्यादा स्ट्रेंथन होता हुआ दिखाई दे रहा है। इनफैक्ट आपकी जो ग्रैंड मदर है उनके साथ भी बहुत ज़्यादा स्ट्रेंथन होता हुआ नज़र आ रहा है। 2024 एक ऐसा टाइम है जहाँ पे आप खुद को प्रायोरिटाइज़ करते हुए दिख रहे हो और जो भी लोग आपकी पीठ पीछे बात कर रहे हैं आपको कोई फ़र्क नहीं पड़ता, because you know ये आपके कंट्रोल में नहीं है। आपके पर्सन यहाँ पे आपके लिए तड़पते हुए, तरसते हुए नज़र आ रहे हैं। ऐसा लग रहा है कि एनर्जीज रोल रिवर्सल हो रहा है, जो चीज़ आप पहले महसूस करते थे उस एनर्जी में आपके पर्सन आ रहे हैं और आपकी एनर्जी को देख के, चेंजिंग एनर्जी को देख के आपके पर्सन सोच रहे हैं that you have moved on. तो यहाँ पे आपके पर्सन की तरफ से ये ईयर जो है बहुत ज़्यादा आपके पर्सन पे टफ रहेगा, स्पेशली ट्रस्ट इश्यूज।
रिलेशनशिप ओवर हो चुका है, ये पर्सन अपने आप को स्पेशल मानते हैं आपकी लाइफ में, पर इनको ये चीज़ सुहा नहीं रही है कि कैसे आप उनको वो ट्रीटमेंट नहीं दे रहे जो आप उनको पहले दिया करते थे। ये रीडिंग कैसी लगी मुझे बताइएगा ज़रूर। आशा करती हूँ बहुत अच्छी लगी होगी। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में न्यू रीडिंग का लिंक है, देख के ज़रूर जाइएगा। मिलती हूँ अगली रीडिंग में, फीडबैक दे के ज़रूर जाना। Thank you.